हेलो फ्रेंड आशीर यह आप सिंपल सोपे टेक और इस फीडियो में आप बताने हो ला हूँ कैसे आप अपने पोको M5 में आप्लिकेशन को लॉक कर सकते हो तो आजकल तो यह फीचर इन बेल्ट हो गया है अब तो आप लॉक के अलग से आपकी जरुद भी नहीं पड़ती प तो यहां पर आपको यह अला ग्रीन वाला जो आप यह खोलना है इसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है और आपको जाना है अप लॉक के अंदर जब आप पहली बार जाओगे तो यह यहां पर प्राइवेसी सेट अप करने को बुलेगा यहां दखिए का फोन का पा हुल जाते हो तो आप इससे रिट्रीव कर सकते हूँ यहां नौट नाऊ दे रहा हूं और ये मुझे वेट-उट कराइगा हैसा हो जाता है उसके फोने एकरना पड़ता है अब यहां पर आपको यह option दे रहा है कि आप क्या क्या लॉक करना चाहते हो तो मैं बाकी सब तो खटा दे रहा हूँ मैं जस्ट Facebook का दोनों आपको मैं लॉक कर देता हूँ या एक ही करते हैं एक रहने देते हैं दूसरा मैं Chrome कर देता हूँ तो use app lock यह हो गया अब यहाँ पर आप चाहो तो अपना fingerprint भी आड़ कर सकते हो फिंगरप्रिंट आट करने जए क्या फाइदा होगा कि फास्ट है रेप्रोच रहेगा तो मैं fingerprint फिलहाल कैंसल कर रहे हूँ अब यहां देखते है क्या क्या option है एक तो मुझे fingerprint करने हो कह रहा है उसके बाद sensitive notification को hide करने हो कह रहा है of course एक बात obvious है कि अगर आप application को hide कर रहे हो लॉक कर रहे हो तो आप यह भी चाहोगे कि उसका notification भी private रहे तो आप यहां set कर सकते हो कि किस app का notification प्राइवेट रहेगा तो आप set कर लो उसके अलावा settings में चलो settings में देखते है क्या क्या है तो app lock enable disable करने का direct option है lock settings, lock settings में क्या है कब यह application वापस lock हो जाएगा एक तो होगा जब device lock होता है most convenient एक होता है device lock after और after exiting app यानि कि आपने app close कर दिया तब यह better है जो सबसे convenient अब वो यह है कि when device is locked और एक minute का gap हो यानि कि आप app यूज नहीं कि आपने एक minute तक तब वो automatically lock हो जाएगा उसके बाद lock all apps super powerful कोई करता है कि नहीं करता है even I am interested to know receive recommendation बंद करतो इसका कोई फायदा नहीं है pattern show unlock with fingerprint कर सकते हो face unlock कर सकते हो और add my account कर सकते हो तो चलिए यह हो गया हमारा lock का setting अब हम चलते हैं home screen पे और यहाँ पे हम search करते हैं facebook का तो हमने एक lock किया था एक नहीं किया था तो अब यह launch करते हैं तो again मुझे my account prompt कर रहा है बट यहाँ पे मुझे यह pattern मांग रहा है क्योंकि हम लोगों ने इस application को lock किया था तो हमने इसको unlock कर दिया अच्छा अब हम lock करते हैं phone unlock किया था अब इसको unlock किया facebook पे जाते हैं अब यह मांग रहा है तो अब हम जाएंगे वापस उस app में जहां हमने setting किया था app lock में जाएंगे privacy password देंगे इसको मैं cancel कर रहा हूं और facebook को हम लोग ने खिया था और यहाँ पे जाते हैं setting जो हम लोग ने की थी when device is locked और one minute after exiting the app तो one minute after exiting the app close का कोई फंडा नहीं है तो अगर आपने close कर दिया और उसके बाद एक minute के बाद ही वो lock होगा इसी यह काम नहीं कर रहा था तो इसीच को आप थ्यान रखेगा तो that's about it किस तरह से app lock काम करता है तो आप अराम से इसको यूज करो अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो स्विटे को जरूग लाइक करेगा शेयर किरे में दोस्तों साथ देखने के लिए धने बाद हूःओ से दोस्तों सबु 갈किता है तो फ्यान है स्विटे।